Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग European T ten international tri series की बात करेंगे, जो कि मैच होने वाला है यहाँ पर पोर्टुगल वर्सेस नीदरलैंड्स के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे स्मॉल लीग में लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ग्रैंड लीग में पिक करेंगे, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, लास्ट में हमारी फैंटासी टीम भी देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आपको यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट इसी यूट्यूब चैनल पर कवर करेंगे। इसके साथ साथ आईपीएल का वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है, तो आप लोग आईपीएल का भी वीडियो जाके देख सकते हैं अपनी चैनल के ऊपर। इसके अलावा ऐसे आपको केरला टी ट्वेंटी के वीडियोज़ मिलेंगे, शारजा रमजान टी टेन के वीडियोज़ मिल जाएंगे, तो सारे अच्छे मैचेस के वीडियो आपको यहीं पर मिल जाएंगे। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले आपको सब्सक्राइब करना है, साथ ही में Telegram channel से भी जुड़ जाएगा, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको Telegram channel पर मिल जाएंगी। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक अटैच किया हुआ है। इनकेस लिंक वर्क ना करे तो टेलीग्राम में जाके सर्च कर सकते हो FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको Telegram channel पर मिल जाएंगी। बात करें इस मैच की, तो ये मैच दोपहर में दो बजकर पंद्रह मिनट पर संताराम क्रिकेट ग्राउंड कार्टाक्सो पोर्टुगल में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट ऐसे बैटिंग और बॉलिंग दोनों ही के लिए अच्छी पिच है और दोनों ही टीम के पास कुछ बैटिंग लाइनअप है जो कि आप अच्छा स्कोर कर सकती है। तो I think यहाँ पर, अ, 110 के प्लस तो स्कोर बनता हुआ नजर आ सकता है। तो सबसे पहले बात करते हैं ऐसे टीम पोर्टुगल की। तो पोर्टुगल की तरफ से ऐसे कुलदीप गोलिया और ऐसे सुमन गिमिर दोनों ओपनिंग करवा सकते हैं। देखो कुलदीप गोलिया की बात करें तो रिसेंटली जो टी, अ, टी, अ, टी टेन वगैरह खेले गई थी वहाँ पर कुलदीप गोलिया खेले नहीं थे, लेकिन ओवरऑल 45 मैच के अंदर करीबन 23 के एवरेज से 914 रन है और इंपॉर्टेंट प्लेयर है, ऐसे इस बंदे के ऊपर भरोसा कर सकते हो, विकेट कीपिंग सेक्शन से देखेंगे। लेकिन यहाँ पर सुमन गिमिर जो कि एज अ प्लेयर के साथ कैप्टन वाइस कैप्टनशिप की चॉइस रहेंगी। रिसेंटली परफॉर्मेंस की बात करें तो 65 के साथ एक विकेट, यहाँ पर 24 रन, दो विकेट, यहाँ पर 25 रन एक विकेट, इक्यावन रन एक विकेट और तिरपन रन जीरो विकेट। ये बंदा आपको विकेट कीपिंग सेक्शन से ही दिखेगा, लेकिन वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेगा। रिसेंटली इन्होंने ओवर्स वगैरह करवाई, प्लस बैटिंग से अच्छे फॉर्म में है, तो एज अ प्लेयर के साथ ही ऐसे कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट पिक रहेंगी। अ, इनके अलावा से कॉनराड ग्रीनशील्ड की बात करें तो ओवरऑल आंकड़े अच्छे हैं, लेकिन रिसेंटली वो बैटिंग के साथ साथ ओवर्स नहीं करवा रहे हैं, तो आप लोग चाहो तो इनको ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। वैसे प्लेयर्स बहुत, अ, तगड़ा प्लेयर है। I think यहाँ पर, अ, मैच यहाँ पर, अ, मीन्स के इनकी नेशनल टीम की मैच है, तो शायद यहाँ पर एक दो ओवर्स की गेंदबाजी करवा ले, राइट आर्म फास्ट गेंदबाजी है, तो भरोसा करना चाहो तो कर सकते हो। अ, इवन देखो इनको ना एज अ प्लेयर ड्रॉप करना काफ़ी बड़ा रिस्क है, तो आप लोग चाहो तो इनको एज अ प्लेयर लेके जा सकते हो। इवन चाहो तो आंसर ग्रैंड लीग वगैरह में कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हो। मिगुल मचाडो ने अभी रिसेंटली एक मैच खेला था जहां पर उनचालीस रन किए थे, दो ओवर्स की गेंदबाजी की थी जहां पर विकेट लेस रहे थे, लेकिन इसके पहले इनके एक मैच के रिकॉर्ड मिले थे जहां पर इकतीस रन किए थे, इन्होंने दो विकेट निकाले थे। तो डिफरेंशियली में ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो।
अमनदीप सिंह की बात करो तो अमनदीप सिंह यहाँ पर ऊपर से खेले थे। अभी जो रिसेंटली टी टेन वगैरह खेली गई थी वहाँ पर ऊपर से खेल रहे थे। बयालीस मैच के अंदर करीबन चौदह की वजह से तीन सौ तैंतीस रन है, बीस विकेट निकाली उन्होंने। उस दौरान इन्होंने इकतालीस पॉइंट दो ओवर्स की गेंदबाजी भी करवाई हुई है। तो भरोसा करना चाहो तो कर सकते हो। बाकी Aamir Zeb very important pick definitely लेके जाना है, क्योंकि ये बैटिंग से तो एडवांटेज देगा ही देगा, साथ में अगर ओवर्स करवाएगा तो ऐसे एक आधे विकेट भी चटका सकता है। तो इनको एज अ प्लेयर ऐसे लेके जाना है। छियालीस मैच के अंदर करीबन चौबीस की वजह से सात सौ तेरह रन है, पैंतालीस विकेट है, भरोसा कर सकते हैं। इनके अलावा ऐसे Mohammad Siraj Nippo very important pick, wicket taker गेंदबाज है। हर एक मैच के अंदर ऐसे ऐसा आपको 102 विकेट लेता हुआ दिखेगा। राइट हैंडेड बैटिंग के साथ साथ ऐसे ऑफ ब्रेक गेंदबाजी करवा लेता है। और पिछली टूर्नामेंट की यानी कि जो dream eleven international T ten खेले गई थी ना, वहाँ पर भाई साहब ने यहाँ पर रेगुलर परफॉर्मेंस किया था बॉलिंग से। तो एज अ प्लेयर ऐसे वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेगा, डेफिनेटली लेके जाऊंगे। परवीन सिंह की बात करो तो परवीन सिंह यहाँ से बैटिंग से ऊपर आ सकते हैं। I think यहाँ पर रिसेंटली जो टी टेन वगैरह खेले गए ना, वहाँ पर ये ऊपर से खेलते थे, वन डाउन या फिर ओपनिंग में खेलते थे। ओवरऑल तेरह मैच के अंदर करीबन बाईस के एवरेज से एक सौ तिहत्तर रन है, साथ में दस विकेट निकाली उन्होंने। और यहाँ पर पहली मैच के अंदर सोलह रन किए थे और दोनों मैच के अंदर विकेट मिली थी। तो इस बंदे को ट्राई कर सकते हैं एज अ प्लेयर, ऐसे आपके लिए एक अच्छी पिक बन सकती है। बाकी जुनेद खान की बात करो तो एज अ डिफरेंशियल में रिस्क के तौर पर इस प्लेयर को जरूर ट्राई करेगा, क्योंकि ओवर्स वगैरह करवाएगा तो ऐसे एक आधी विकेट चटकाने का मिस के चांसेस रहेगा। तो इस प्लेयर को थोड़ा सा डिफरेंशियल में रिस्की खिलाड़ी ट्राई करिएगा। बाकी ऐसे सैयद मैसम ने जब लास्ट मैच खेली थी तब इक्कीस रन किए थे, एक विकेट निकाली थी। तो ये बंदा भी आपके लिए डिफरेंशियल में एक पिक बन सकता है, क्योंकि कहीं ना कहीं ऐसे I think यहाँ पर बैटिंग से इनको ऊपर भेजा जा सकता है। इनके अलावा ऐसे नजम शहजाद रिसेंटली खेले नहीं थे, लेकिन आपको बता दूं कि आपकी जानकारी लेके खेलेगा तो ऐसे ऊपर से खेल सकता है, यहाँ पर तीसरे चौथे नंबर पर भी खेल सकता है। मैंने इनको थोड़ा सा नीचे मेंशन किया है क्योंकि रिसेंटली बैटिंग ऑर्डर के मुताबिक मैंने यहाँ पर बैटिंग ऑर्डर एडजस्ट किया हुआ है, तो उसके हिसाब से ऐसे नजम शहजाद अगर खेलेंगे तो ऊपर से खेलेंगे, क्योंकि रिसेंटली जो टी टेन वगैरह खेला गया ना वहाँ पर वो खेले नहीं थे। स्टार्टिंग उसमें आप जैसे बेंच की बात हो, बेंच से दो प्लेयर बचते हैं और इसमें से कोई भी प्लेयर खेलता है तो उनकी अपडेट वगैरह टेलीग्राम में आपको दे दूंगा, ताकि आपको भी आसानी रहेगी चेंजेस वगैरह करने की। इनके अलावा ऐसे बात करें नीदरलैंड की, तो नीदरलैंड की तरफ से ऐसे क्लाइटन फ्लॉयड और यहाँ पर बोरिस गोरली दोनों ओपनिंग करवा सकते हैं। क्लाइटन फ्लॉयड की बात करें तो पिछली टूर्नामेंट इनकी काफ़ी ज़बरदस्त रही थी, बैटिंग और बॉलिंग दोनों ही से एडवांटेज दे रहे थे, तो वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेगा। इवन यहाँ पर कैप्टन वाइस कैप्टनशिप की चॉइस रहेगा। इनके अलावा से Boris Gorlee very important pick. पिछली टूर्नामेंट की बात करें तो भाई साहब ऐसे रेगुलर से परफॉर्मेंस कर रहे थे, ऐसे 42 किए थे इन्होंने, 24 किए थे, 36 30 जैसे स्कोर किए थे। तो इंपॉर्टेंस रहेगी, इस बंदे को जरूर लेके जाना है। बाकी रिस्क आप लोग यहाँ पर आर्यन दत्त के ऊपर लीजिएगा, क्योंकि ये अच्छा प्लेयर है, अच्छा ऑलराउंडर है। हालांकि पिछली टूर्नामेंट की बात करूँ तो कोई रेगुलर कोई परफॉर्मेंस नहीं दिया था, लेकिन एक मैच के अंदर ऐसे सोलह रन किए थे, एक ओवर की गेंदबाजी की थी जहाँ पर विकेट लेस रहे थे। लेकिन ये भाई साहब कभी भी बैटिंग से ऐसे चालीस पचास रन की पारी या फिर ऐसे बॉलिंग से दो तीन विकेट निकाल सकते हैं, तो भरोसा कर सकते हैं ऐसे आर्यन दत्त को। एवन एज अ प्लेयर के साथ आप लोग इनको कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करना चाहो तो भी कर सकते हो। रथा अल्फोंस यहाँ से आपको विकेट कीपिंग सेक्शन से दिख सकते हैं।
ओवरऑल पिछली टूर्नामेंट की बात करें तो ज़्यादातर बैटिंग से आते नहीं थे, तो इनको थोड़ा सा रिस्क के लिए उधर भी ट्राई करेगा। बाकी बात करें ऐसे सिकंदर जुल्फिकार वेरी इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा, ये हर एक मैच के अंदर से पूरी ओवर्स कराएगा, प्लस बैटिंग से भी आपको अच्छा खासा एडवांटेज दे सकता है। As a player very important pick, चाहो तो इनको कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। इनके अलावा से शाकिब जुल्फिकार की बात करें तो शाकिब जुल्फिकार भी यहाँ पर कंसिस्टेंट प्लेयर है, बैटिंग और बॉलिंग दोनों से एडवांटेज देगा, लेकिन इन दोनों में से किसी एक को ही ट्राई करेगा। और मेरा सजेशन यहाँ से सिकंदर जुल्फिकार रहेगा, शाकिब जुल्फिकार को एज अ डिफरेंशियल में लेके जाओगे। सेबेस्टियन ब्रात की बात करें तो वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेगा, डेफिनेटली लेके जाना है, टीम के कप्तान है और हर एक मैच के अंदर ऐसे पूरी ओवर्स करवाएंगे, प्लस बैटिंग से भी अच्छा एडवांटेज दे सकते हैं। As a player very important pick, captain vice captainship की चॉइस यहाँ से सेबेस्टियन ब्रात रहेंगे। इनके अलावा ऐसे असद जुल्फिकार ओके ओके रहेंगे, राइट हैंडेड बैटिंग के साथ साथ यहाँ से ऑफ स्पिन गेंदबाजी करवा लेते हैं। और बात करें ऐसे ओलिवर या एलन बास की, तो ओलिवर एलन बास ने पिछली मैच के अंदर विकेट लेस रहे थे और इनके अलावा पिछली टूर्नामेंट की बात करें तो कंसिस्टेंट नहीं थे, यहाँ पर ओवर्स से ज़्यादातर ओवर्स नहीं करवाते थे, प्लस बैटिंग से भी काफ़ी नीचे आते थे, तो थोड़ा सा रिस्की खेलो तभी ट्राई करेगा, ग्रैंड लीग वगैरह में ही ट्राई करेगा। स्मॉल लीग के लिए इनको लेके जाना काफ़ी रिस्की रहेगा। इनके अलावा ऐसे गर्ट स्वेन स्वेन बॉल की बात करें तो राइट हैंड बैटिंग के साथ साथ ऐसे राइट आर्म फास्ट गेंदबाजी है, यहाँ से सात मैच के अंदर सात ओवर्स की गेंदबाजी करवा चुके हैं, जहाँ पर दो विकेट निकाल चुके हैं। अभी के लिए मैं सजेस्ट नहीं करता क्योंकि इनको लेने के लिए हमें कुछ बड़े प्लेयर को छोड़ना पड़ सकता है, जैसे कि यहाँ पर क्लाइटन फ्लॉयड है, बोरिस गोडली है, या से आर्यन दत्ता है, इनके अलावा से सिकंदर जुल्फिकार, इन प्लेयरों को हम लोग छोड़ नहीं सकते। तो अगर आपको इन प्लेयरों को लेना है यहाँ पर, जैसे कि गर्ट्स वैन पॉल हो गए या पर असद जुल्फिकार हो गए, तो आपको उन बड़े प्लेयरों को छोड़ना पड़ सकता है, जो कि मैं सजेस्ट नहीं करूँगा। उदित नशियर की बात करूँ तो अगर ओवर्स करवाएंगे तो ऐसे पक्का विकेट निकालेंगे, तो इस बंदे को थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा क्योंकि ये जब विकेट निकालता है तब यहाँ पर दो तीन विकेट साथ में निकाल लेता है। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी और मिडल ओवर्स में आता है, यहाँ पर एक आधी ओवर्स तो जरूर करवाएगा, तो यहाँ से इंपॉर्टेंस रहेगा। बाकी बेंच से कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके स्टैट्स और अपडेट वगैरह टेलीग्राम में मिलेंगे, तो जल्दी से जाना है आपको Telegram channel को भी ज्वाइन कर लेना अभी के लिए। देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी रह सकती है, कौन से प्लेयर को लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। तो बात करें अगर विकेट कीपिंग सेक्शन की, तो ऐसे क्रिस ग्रीनशील्ड हमारी टीम के अंदर रहेंगे। यहाँ से आप लोग अगर कुलदीप गोलिया खेलते हैं तो इनको लेके जा सकते हो, अच्छे प्लेयर हैं यहाँ पर, बैटिंग से आपको अच्छा खासा एडवांटेज दे सकते हैं। इनके अलावा ऐसे मचाडो है और अल्फोंसो, अल्फोंसो को मैं सजेस्ट नहीं करता, लेकिन मचाडो खेलते हो तो मचाडो के ऊपर आप लोग चाहो तो रिस्क ले सकते हो। बैटिंग सेक्शन की बात करूँ तो ऐसे सिकंदर जुल्फिकार है, इनके अलावा ऐसे आमिर जैब को लिया है, या से बोरिस गोडली है और यहाँ पर एस गिमीर हमारी टीम के अंदर रहेंगे। यहाँ पर आप लोग ए सिंह को ट्राई करना चाहो तो कर सकते हैं। और बाकी यहाँ पर एस गोमेज अगर खेलते हैं, यहाँ पर शार्न गोमेज तो ओके ओके रहेंगे। बाकी एटमैन अगर खेलते हैं, देखो एटमैन खेले तो यहाँ पर इनके ओवरऑल रिकॉर्ड तो मिले नहीं, लेकिन रिसेंटली एक मैच खेला गया था आयरलैंड का और यहाँ पर नीदरलैंड का, वहाँ पर इस बंदे ने पचास रन की एक अच्छी पारी खेली थी। I think यहाँ पर वनडे था ओडीडी डोमेस्टिक लेवल का, तो वहाँ पर इस बंदे ने यहाँ पर पचास रन की एक अच्छी पारी खेली थी। तो I think यहाँ से इस बंदे को रिस्क लेना चाहो तो ले सकते हो। ऑलराउंडर सेक्शन में यहाँ पर नजम शहजाद और यहाँ पर आर्यन दत्ता हमारी टीम के अंदर रहेंगे। यहाँ से आप लोग एफ स्टोमेन और यहाँ पर शाकिब जुल्फिकार को ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो।
बॉलिंग सेक्शन की बात करूँ तो ऐसे एस ब्रात है, इनके अलावा ऐसे एम सिराज निप्पो है और ऐसे क्ला, क्लाइव फ्लॉइड हमारी टीम के अंदर रहेंगे और ऐसे मैंने नशियर को लिया है। आप लोग नशियर की जगह पर मैसम को ले सकते हैं, प्रवीण सिंह को ले सकते हैं और यहाँ पर ए सिंह को ले सकते हैं। ये तीनों ऑप्शन है, इन तीनों में से किसी एक को आप लोग ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। आ, बाकी टीम की बात करो तो टीम के कप्तान हमारे रहेंगे ऐसे एस गिमिल जो कि रिसेंटली बैटिंग से अच्छे फॉर्म में, और वाइस कैप्टन मैंने ऐसे क्लाइव फ्लॉइड को किया हुआ है। बाकी अदर ऑप्शंस की बात करो तो पब्लिक ऐसे ग्रीन सेल को भी कर सकती है, ऐसे सिकंदर जुल्फिकार का अच्छी चॉइस बन सकते हैं आपके लिए, इनको ट्राई कर सकते हैं, ब्राइट को ट्राई कर सकते हैं। तो ये कुछ प्लेयर है जिनको आप लोग कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। बाकी मेरी टीम कुछ इस तरह से रहेगी, याद रहे जो टीम है डेमो है, फाइनल मिलेगी टेलीग्राम में। फाइनल लाइनअप के बाद तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक मिलेगा। इनकेस लिंक वर्क ना करे तो टेलीग्राम में जाइए, सर्च करिए FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च करिएगा at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर दी जाएगी। या अगर वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आगे आने वाली और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे। मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में एक नए सरप्राइज वीडियो के साथ, तब तक आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छे से एनालिसिस करो, अच्छी टीम बनाओ, अच्छी विनिंग करते रहो। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।